मामला MG रोड थाना शेतर केस नेहलता गंज स्थित श्रीनाथ अपार्टमेंट का है यहां रहने वाले प्रकाश शाह की घर के अंदर ही अचानक संदिग्द परिस्थितियों में मौत हो गई पती की मौत से बदहवास पतनी ने आसपास के पडोसियों को भुलाया लेकिन करीब 10 मिनट बाद ही पतनी ने भी दम तोड़ दिया अचानक उनकी तवियत खराब होई और देत हो गई है जाए सजमे में भावी की देत हो गई है ऐसा है तो बड़ी दूखत गटना है हम लोगों के लिए और एक हमारा साथ ही है और जिसके निजन पर हमें आग दूखिए है अब कल पोस्तमाटम के बाद जोगी समय होगा बताया जा रहा है कि डिप्रेशन के कारण पत्नी की मौत हुई है घटना की सूशना मिलते ही मौके पर पहुँची पुलिस ने मर्ग कायम कर दोनों ही शवों को पोस्तमाटम के लिए मवाई एस्पताल भिजवाया बता दे प्रकाश शाह गुजराती समास संस्थान में वे अपने घर से नहीं निकले पडोसियों ने शाम कोने घर की गैलरी में टहलते हुए देखा था उसका भतिजा भी मिला उनने बताए कि मेरे चाहता है प्रकाश कीता संतिलाल साहा उम्रज जोशट साल लेक नंबर 302 शिरिनाथ अपार्टमेंट में बरत वस्ता में पड़ा हुआ था पर हम और देखे तो स्की बाइदी शिरि मती इस्निता अपराताच नहीं रख पेसद संग कर दो सब्सक्राइब जोशट सर्फ है यह यह जबाए तक बढ़ा है अधर की देख होगई है अधर हमने रिक शाजिकारी को बताये है कि उसका सो की में हम एमबवेच बीकाए यह आप आप मोके पर गया थे क्या लगा आपको परतम दश्टा देखके अमको देखाया कि अलेकी उम्रद भी थी और आस्थास जो प्लेट वाले बता रहा थे कि यह बीमार भी रेते थे थे और नीचे कोई दुकान से उसने टेबलेट लेने भी जाता थे लिए दो गंडे पहल प्रारंबिक जांच में मौत का कारण संभवता हार्ट अटेक माना जा रहा है